Hello and welcome to Omega Study Online. इस वीडियो में डिस्कस करेंगे भारत का most important GK, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है for various exam and general knowledge perspective. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए, टेलीफोन का आविष्कार अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया था। क्वेश्चन नंबर टू, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो सबसे प्राचीन वेद है आपका ऋग्वेद। क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन में प्रारंभ हुआ। चलिए बढ़ते हैं अगले फ्लाइट की ओर। तो अगला फ्लाइट है क्वेश्चन नंबर फोर का। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, कौन सा रक्त समूह सर्वदाता कहलाता है? यानी ऐसा कौन सा रक्त समूह है जिसको किसी को भी दान किया जा सकता है? तो वह है आपका रक्त समूह ओ। क्वेश्चन नंबर फाइव, गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? मतलब कि गोबर गैस में कौन सी गैस पाई जाती है? तो गोबर गैस में आपका मीथेन गैस पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है? तो वह है आपका चांदी यानी कि सिल्वर, और सिल्वर जो है आपका इलेक्ट्रिसिटी का सबसे अच्छा कंडक्टर है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आ रहा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और साथ ही घंटी के निशान को दबाना ना भूलें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, सन 2020 में ओलंपिक खेल कहाँ होंगे? तो वो आपका टोक्यो जापान में होगा, जिसको फिलहाल अभी तो सस्पेंड या फिर पोस्टपोन्ड कर दिया गया है कोविड नाइन्टीन के कारण। क्वेश्चन नंबर एट है, भारत ने किस खेल में ओलंपिक खेलों में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है? तो वह है आपका हॉकी। तो भारत ने हॉकी खेल में आठ बार जो है स्वर्ण पदक जीता है, किसमें? ओलंपिक में। Question number nine, question number nine है आपका, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय मुख्यालय कहाँ पर है? तो आपका उसका मुख्यालय आपका लुसान यानी कि स्विट्जरलैंड में स्थित है। चलिए बढ़ते हैं अगले फ्लाइट की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन, और क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा, भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? तो वो आपका उन्नीस सौ ईस्वी में या फिर सन में भाग लिया था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं जमता? तो विटामिन के की कमी से खून का थक्का शरीर में नहीं जमता। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किन दो धातुओं का मिश्रण है? तो क्वेश्चन इसका सही होगा, पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? तो पीतल जो है आपका तांबा और जस्ता का मिश्रण है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, नेत्रदान में नेत्र के किस भाग का दान किया जाता है? तो नेत्रदान में नेत्र के कार्निया वाले हिस्से का दान किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हैदराबाद किस नदी पर बसा है? यानी कि हैदराबाद किस नदी के किनारे बसा है? तो हैदराबाद आपका देख लीजिए मूसी नदी के किनारे बसा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, रक्त कणिका यानी कि आरबीसी रेड ब्लड सेल्स का जीवन काल कितना होता है? तो आपका 120 दिन होता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, कांसा किसकी मिश्र धातु होती है? तो देखिए कांसा आपका कॉपर और टीन की मिश्र धातु होती है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड आपका 13 अप्रैल 1919 को हुआ था, जिसमें जनरल डायर ने बहुत सारे लोगों के बीच गोली चला दी थी। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आ रहा हो तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19, सामान्य परिस्थिति में हवा में ध्वनि की कितनी गति होती है? यानी ध्वनि की चाल जो है हवा में कितनी होती है? तो आपका 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है? मतलब जो मधुमक्खी पालन करते हैं उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहा जाता है आपका, देखिए उसको कहा जाता है एपीकल्चर। क्वेश्चन नंबर 21, कैंसर के उपचार में प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस कौन सी है? तो कैंसर बीमारी को दूर करने के लिए आपका देख लीजिए रेडान गैस का उपयोग किया जाता है, जिसका रासायनिक सिंबल जो होता है ना वो आर एन होता है, और यह जो है अठारहवें समूह या फिर शून्य समूह का तत्व है, इसलिए इनको उत्कृष्ट गैसें या फिर अक्रिय गैसें भी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 22 है, फहीद ए आजम के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो फहीद ए आजम के नाम से भगत सिंह जो है जाने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, बंगाल का विभाजन कब और किसके द्वारा किया गया था? तो बंगाल का विभाजन 1905 में गवर्नर लॉर्ड कर्जन के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर 25 और आज का अंतिम क्वेश्चन, सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? तो सांची के स्तूप का निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि सांची का स्तूप जो है मध्य प्रदेश की भोपाल शहर में स्थित है।
तो इस प्रकार से हमारा आज का यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही घंटी के निशान को दबाना ना भूलें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।